Hey guys, this is Abhishek and I welcome you all to Strategic Stocks. Well, आज हम बैक टेस्ट करेंगे 44 FR Strategy जो कि घनश्याम सर की है। और सर ने फ्लो फ्लो में तो बोल दिया कि 90% एक्यूरेसी है, बट बिलीव मी 90% एक्यूरेसी किसी चीज़ की नहीं होती और इतनी ईजी हो ट्रेडिंग करना तो सब अंबानी बन जाएंगे। सो एक्चुअली हम इसे देखेंगे क्या ये फ्रूटफुल है आपके लिए, क्या ये एक्चुअल में प्रॉफिटेबल है Nifty में, और लॉन्ग ओनली स्ट्रेटजी है ये। इससे पहले हमने एक स्ट्रेटजी बैक टेस्ट करी जो कि सुभाषिस सर की स्ट्रेटजी थी, power of stocks, and oh my god क्या रिजल्ट थे उसके, बिल्कुल मतलब भौकाल ही मचा दिया उसने तो स्ट्रेटजी ने। और उसके अगर लिंक आपको चाहिए तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। That strategy is traffic light strategy और लोगों को काफ़ी पसंद आई। अगर आपको पसंद आती है तो आप लाइक ज़रूर करिएगा। सो, यहाँ पर हम लूज़ की बात करेंगे और उसके बाद हम बैक टेस्ट करेंगे। ये बैक टेस्ट जो है कोडेड बैक टेस्ट है। और बाय the way अगर आपको भी algotraders बनना है तो आपको नीचे जो है कैप्शन में मिलेगा, प्लस आपको जो है पिन कमेंट में मिलेगा कैसे आप algotraders खुद से बन सकते हैं, खुद से आप बैक टेस्ट कर सकते हैं, खुद से आप जो है स्ट्रेटजीज बना सकते हैं। सो, ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि next phases of the life will be about algotrading, क्योंकि कंप्यूटर को हम बीट नहीं कर सकते। So algotrading is the new world और आपको भी इसमें एंट्री लेनी पड़ेगी और मेहनत करिएगा 2-3 महीने की तो आप बिल्कुल algotraders बन सकते हैं। सो, चलिए कंटिन्यू करते हैं video की तरफ। सो रूल्स ऑफ स्ट्रेटजी की बात करें तो इट इज़ प्रीटी ईजी। आपको Nifty में क्या करना है, आपको Nifty में गिरावट देखनी है, that is a downfall of close to 80-90 points, जो कि सर ने ट्रांसलेट कर दिया बाद में कि 0.5% की गिरावट होगी Nifty में। तो उस हिसाब से हमने कोड किया है इसको। तो बेसिकली क्या करना है आपको, डे में जो है हायर हायर देखना है और उसके हिसाब से Fibonacci retracement टूल लगा देना है आपको। तो फिबोनाची टूल आपको tradingview पे यहाँ पर मिल जाएगा। आप अगर यहाँ जाएंगे तो इसमें जो है आपको Fibonacci retracement का टूल मिल जाएगा। सो, ये टूल वही लगा दिया मैंने। अगर आपको नहीं पता टूल कैसे लगाते हैं, यूज़ करते हैं, तो आप किसी भी यूट्यूब video से देख सकते हैं, क्योंकि उसके बारे में video की बात नहीं करूँगा, लंबा नहीं करूँगा video को। सो, यहाँ क्या करना है आपको, फिबोनाची जो है टॉप से लेकर लोअर लो तक लगा देना है, तो जो बॉटम लो है। और हमें क्या करना है, हमें पॉइंट्स डालने हैं फिबोनाची में। वो पॉइंट्स क्या होंगे, वो सर के स्पेशल पॉइंट्स हैं। वो क्या है, 0.22, 0.44, 0.77 एंड 1। ठीक है, ये नंबर नोट कर लीजिए, 0.22, 0.44, 0.77 एंड 1। ठीक है, तो बेसिकली जो है डाउनफॉल के बाद क्या होगा, डाउनफॉल के बाद जब आपका जो है प्राइस फिर से 0.44 वैल्यू को, मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर मार्क करता हूँ, दिस इज 0.4 वैल्यू, उस पर जो है आएगा तो उस टाइम आपका लॉन्ग हो जाएगा। आपको दिख रहा होगा यहाँ पर लॉन्ग एंट्री हो रही है। और लॉन्ग एंट्री जो है उसका प्रॉफिट बुकिंग एक जो है लेवल सर ने बताया कि आप जो है एग्जिट कर दीजिए जब आपका 0.77 को क्रॉस करता है। ठीक है, 0.77 टच करेगा तो उस टाइम हम एग्जिट कर जाएंगे। और सर ने एक और एंट्री आई कि आप जो है यहाँ पर पार्शियल बुकिंग करके आप जो है फर्दर जो है वेट करिए और फर्दर जो है लेवल 1 पर भी आप कर सकते हैं बुक, या फिर आप प्रॉफिट बेस्ड बुकिंग भी कर सकते हैं। वो अपना दिमाग लगाए, सबने सब्जेक्टिव छोड़ दिया वो चीज़ों को। तो बेसिकली जो है आप सेटअप देख सकते हैं, मैं आपको और एग्जांपल दिखाता हूँ। इसमें सर ने सिर्फ लॉन्ग के लिए बोला, सर ने शॉर्ट के लिए नहीं बोला है स्ट्रेटजी में। तो एक बार फिर से एक एग्जांपल देखते हैं। हमने हायर हाई डे का जो है उससे लोअर लोअर तक हमने एक Fibonacci retracement टूल बनाया और उसके बाद जो है पॉइंट फोर फोर वैल्यू, ठीक है, ये वैल्यू पॉइंट फोर फोर की है, उस वैल्यू के पास पहुंच रहा है, ये वैल्यू पॉइंट फोर फोर की है, उसके पास पहुंच रहा है, तो वहाँ पर आपका लॉन्ग एंट्री है, ठीक है। और एग्जिट कहाँ हुआ है, एग्जिट हो रहा है यहाँ पर जहाँ पर पॉइंट सेवन सेवन है आपका। तो स्ट्रेटजी I believe clear है। अगर आपको क्लैरिटी नहीं है तो आप उनका video देखिए, हम लंबा नहीं करेंगे video को। आगे बढ़ते हैं, हम बैक टेस्ट की तरफ चलते हैं। तो हम क्या करेंगे बैक टेस्ट में, फर्स्ट ऑफ ऑल हम सिर्फ और सिर्फ जो है एंट्री लेंगे पॉइंट फोर फोर पे और एग्जिट लेंगे पॉइंट सेवन सेवन पे, क्योंकि हम एक लॉट साइज पे ही करने वाले हैं। तो एक लॉट साइज में पार्शियल बुकिंग तो नहीं हो सकती है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम उनके लिए जो आपका एक लॉट में ट्रेडिंग करते हैं उनके लिए बताएंगे क्या स्ट्रेटजी काम कर रही है। So let's move to back testing. एक बार मैं आपको इनपुट्स दिखाता हूँ, इनपुट्स क्या लिए हुए हैं हमने। तो स्ट्रेटजी के इनपुट्स क्या हैं, इंट्राडे बैक टेस्ट कर रहे हैं हम, बिल्कुल हम डेज एंड पे जो है एग्जिट कर जाएंगे फिफ्टीन फिफ्टीन पे, अगर हमारा जो है कोई भी आपका एग्जिट सिनेरियो मीट नहीं करता स्टॉप लॉस या प्रॉफिट का। और एग्जिट टाइम जो है वो फिफ्टीन फिफ्टीन है। नो ट्रेड कंडीशन, नौ बजे से पहले कोई ट्रेड नहीं लेना और फोर्टीन थर्टी के बाद कोई ट्रेड नहीं लेना। सर ने बोला था कि दो ढाई बजे के बाद आप ट्रेड ना लें। और प्रेजेंटली जो है हम क्वांटिटी वन में कर रहे हैं, तो मैं इसको वन कर देता हूँ, ठीक है। वन लॉट साइज में हम बैक टेस्ट करेंगे, फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम में कर रहे हैं इसको, ठीक है। और हम स्ट्रेटजी टेस्ट में जाते हैं। By the way strategy test जाने से पहले अगर आपको बैक टेस्टिंग के बारे में नहीं पता तो आप इस लिंक के थ्रू देखिए। हम सब नए होते हैं, हम सब सीखने वाले होते हैं, तो सीखना है तो कुछ टर्म्स होंगे आपको जो अननोन होंगे, और बिलीव मी ये टर्म्स ट्रेडिंग के वर्ल्ड में तो बहुत ज़रूरी है। अगर आपको एक्चुअली ट्रेडिंग सीखनी है तो आपको C A G R, draw down, R R, बहुत सारे ऐसे टर्मिनोलॉजीज होते हैं, उनको सीखना पड़ेगा। सो, हम बात करेंगे स्ट्रेटजी टेस्टर में बैक टेस्ट रिपोर्ट की, क्योंकि कई बार लोगों को समझ नहीं आता। सो, यहाँ पर जो है बैक टेस्टिंग रिपोर्ट में जो है फर्स्ट ऑफ ऑल मैं देख लेता हूँ प्रॉफिटेबल दिख रहा है सेटअप। तो क्या मैंने जो है कैपिटल लिया है, वन पॉइंट फाइव लाख का कैपिटल है, ठीक है। बट कई बार हमने देखा है कि स्लिपेजेस एंड ब्रोकरेजेस जान निकाल लेते हैं सिस्टम की, तो हम पर ऑर्डर डालते हैं स्लिपेजेस एंड कमीशंस। तो I will take one one zero और ये ज़ीरोधा में लगता है हमारा, और स्लिपेजेस मैं मान के चलता हूँ इसमें कम होंगी, फिफ्टीन की स्लिपेजेस मान लेते हैं, right. So these are the results. आपके सामने जो है रिजल्ट दिख रहे हैं, जहाँ पर सिक्स परसेंट का एक्यूरेसी आ रहा है। मैं आपको बैक टेस्ट किट दे दूंगा। मुझे पता है कि काफ़ी लोग जो कंप्लीट करेंगे उनके लोग जो हैं वो गालियाँ निकालेंगे, बट आपके सामने ही रिजल्ट्स मैं आपको बैक टेस्ट किट दे दूंगा ताकि आप खुद से जान सको। और इसके आप नेक्स्ट सेटअप्स भी देखते हैं इसके। सो 130 ट्रेड्स में 46% की प्रॉफिटेबिलिटी है, मतलब 90% तो नहीं है यहाँ पर, प्रॉफिट फैक्टर कम है और हमारा ड्रॉडाउन जो है काफ़ी ह्यूज है। ड्रॉडाउन जो है ह्यूज है इन सेंस ऑफ आपका गेन, गेन आपका जो है कम हुआ है, उस हिसाब से ड्रॉडाउन बड़ा है। सो यहाँ तो काम नहीं कर रही है, तो एक काम करते हैं, हम थोड़ा सेटिंग्स चेंज करते हैं। सेटिंग्स में हम क्या करते हैं, सेटिंग्स में हम जो है यहीं पर अब हम इनपुट्स जो है वो दो कर देते हैं और हम अब सेकंड टारगेट भी बुक कर रहे हैं, ठीक है। तो मैं आपको समझा देता हूँ चार्ट में पहले तो। बट अब हम क्यों, क्योंकि हम टू लॉट साइज कर रहे हैं तो हमें जो है क्या करना पड़ेगा, हमें कैपिटल को बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। इस कैपिटल को मैं 3 लाख कर देता हूँ। सो ये ट्रेड एग्जांपल है, यहाँ पर क्या हो रहा है बेसिकली वही सारा सेटअप है, बस हम एंट्री यहाँ ले रहे हैं। एक काम करते हैं, दिखाता हूँ आपको मैं, ये एंट्री हो रहा है तो एंट्री 2 का हो रहा है, ठीक है। एक प्रॉफिट बुकिंग हम कर रहे हैं 0.77 पे, ठीक है, तो 0.77 पे बुकिंग हो गया हमारा, और एक हम एग्जिट कर रहे हैं यहाँ पर देखो 1 पे, ठीक है। सो इस पर हम बैक टेस्ट करके देखते हैं कि क्या एक्चुअल में रिजल्ट्स अच्छे आ रहे हैं इस पर भी। सो चलिए स्ट्रेटजी हो गया तो चलते हैं और स्ट्रेटजी में देखते हैं इसको। सो इस सेटअप पे तो बिल्कुल ही रिजल्ट्स ख़राब आ रहे हैं। सो फिर भी थोड़े पॉजिटिव रिजल्ट्स थे, बट इसमें काम नहीं कर रही, स्ट्रेटजी काम नहीं करती है, डोंट फॉल फॉर इट, आप इससे ट्रेड ना करिए। इसी तरह से मैं और भी स्ट्रेटजीज आपके जल्द लेके आऊँगा। So don't believe in any video जब तक हम जो है बैक टेस्ट ना करें चीज़ों को। तो आप भी खुद से बैक टेस्ट करके देखिए। इसको बैक टेस्ट किट पाने के लिए आपको नीचे लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर आप बैक टेस्ट किट में चेंज कर सकते हैं चीज़ों को और देख सकते हैं क्या ये एक्चुअली प्रॉफिटेबल हो रही किस सेटअप पे। So that's it everyone, take care, tata and bye bye.